Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूँगा कि कैसे आप अपनी वीडियोस के लिए टैग्स रिसर्च कर सकते हो। टैग्स आर लाइक कीवर्ड्स जिसकी हेल्प से लोग आपकी वीडियोस को यूट्यूब पे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। टैग्स जो हैं वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी होते हैं आपके वीडियोस की रीच बढ़ाने के लिए, आपके वीडियोस की विजिबिलिटी बढ़ाने के लिए, आपके वीडियोस को सर्च में, यूट्यूब सर्च में लाने के लिए, ठीक है जी। सो कैसे कर सकते हैं टैग्स रिसर्च? टैग्स रिसर्च करने का पहला तरीका तो है जो हमने अपनी एक एक्सेल फाइल बनाई थी, उसमें हमने काफी सारे कीवर्ड्स लिखे थे, अगर आपको याद होगा, राइट। उसमें हमने काफी सारे कीवर्ड्स लिखे थे, तो आप उन कीवर्ड्स को भी एज अ टैग यूज कर सकते हो, राइट। और दूसरे तरीका क्या है टैग्स रिसर्च करने का कि आप देखो कि जो बाकी वीडियोस हैं यूट्यूब के ऊपर, जो ट्रेंडिंग वीडियोस हैं, जो काफी ज्यादा व्यूज ले रही हैं वीडियो और आपकी नीश से रिलेटेड है, उनमें कौन-कौन से टैग यूज हो रहे हैं, राइट। आप वो टैग्स यूज कर सकते हो, प्लस उसमें और एड ऑन्स भी कर सकते हो। सो टैग्स रिसर्च करने के लिए हम जो टूल यूज करेंगे उसका नाम है ट्यूब बडी, ठीक है जी। ट्यूब बडी आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं हूँ ट्यूब बडी डॉट कॉम पे। ये, अ, फ्री टूल है, अगेन, अ, इसका पेड भी है वर्जन जो आप यूज कर सकते हो, but we will use a free tool. So यहाँ पे मैं हूँ ट्यूब बडी डॉट कॉम पे, यहाँ पे एक ऑप्शन है install free on Chrome, so just click install free on Chrome और, uh, आ गया यहाँ पे। इसको आप कर लो ऐड टू क्रोम और, uh, आप कर लो ऐड एक्सटेंशन। अब थोड़ा सा वेट करते हैं, ये, uh, अपलोड हो रहा है, आई मीन डाउनलोड हो रहा है। ओके, अब ऐड हो रहा है, काफी बड़ा टूल है, परफेक्ट। अब मैं यूट्यूब चैनल पे हूँ, एक बार यहाँ पे ट्यूब बडी है, इस ट्यूब बडी को मैं क्लिक करता हूँ और, अ, अभी हमें इस पे साइन इन करना पड़ेगा, बाद में ऑप्शन आएगा साइन इन करने का। अब, अ, आप ये देख सकते हो, ये थ्री डायमेंशनल बाइसेप्स की एक वीडियो है। एक बार, अ, इस वीडियो को क्लिक करते हैं, ये वीडियो डाली हुई है इन्होंने पूरी, आप देख सकते हो। इस पे कुछ, अ, कितने हैं, 1.8 मिलियन व्यूज है, राइट। अब हम इस वीडियो का स्टैट देख सकते हैं किसकी हेल्प से। एक बार इसको मैं रिफ्रेश करता हूं, अब देखो यहाँ पे आ गया TubeBuddy sign in required, ठीक है। इसको यहाँ से क्लिक करो और, अ, I have read कर दो और, अ, साइन इन कर लो।
साइन इन कर लेते हैं ट्यूब बडी के अंदर, अलाउ कर देते हैं। ओके, अब साइन इन हो गया। अब एक बार यहाँ से रिफ्रेश करते हैं। अब देखो, अब आपको काफी सारा डेटा नजर आएगा। देखो ये नजर आ रहा है, कितने व्यूज हैं, कितने कमेंट्स हैं, कितने लाइक्स हैं, कितने डिसलाइक्स हैं, कितने फेसबुक पे लाइक्स हैं, कितने चैनल के व्यूज हैं, कितने सब्सक्राइबर्स हैं, कितनी वीडियोस हैं। अब ये देखो, ये रहे सारे tags, biceps, bicep, increase bicep size, bicep workout, big arms workout, bigger biceps, best bicep exercise, how to increase bicep size, short head bicep, right. अब यहाँ पे देखोगे तो कॉपी है, इसको यहाँ से कॉपी कर लो, कॉपी टू क्लिपबोर्ड। और जब आप नई वीडियो डालोगे तो आप इन सारे टैग्स को एज अ टैग यूज कर सकते हो, राइट। आप चाहो तो इसमें और एड ऑन्स कर सकते हो और इसमें टैग्स आप अपनी तरफ से ऐड कर सकते हो, राइट। नहीं तो आप इसे यूज कर सकते हो। अब जैसे सपोज करो मैं सर्च करता हूं बॉडी बिल्डिंग, राइट, और, अ, को नीचे देखते हैं 4 years of natural body building, ठीक है। अब अगर ये वीडियो मैं खोलूं तो अगेन आप देखोगे कि यहाँ पे कुछ रिकमेंडेशंस आ गए, कितने व्यूज हैं, चैनल के कितने व्यूज हैं, और अगेन कौन से टैग्स हैं, right. Workout motivation, gym motivation, lifting motivation, gym transformation. तो आप जब नई वीडियो बना रहे होगे जो कि इसी से रिलेटेड हो, जिम मोटिवेशन से रिलेटेड हो, कोई रैंडम वीडियो नहीं, तो आप वहां पे ये वाले keywords as a tag use कर सकते हो, राइट। एक काम आपको बिल्कुल नहीं करना जो बीच में काफी लोग करते थे, वो लोग क्या करते थे कि कोई भी ट्रेंडिंग कीवर्ड है, जैसे बीच में रानू मंडल के काफी वीडियोस, अ, वायरल हो रहे थे, है ना, तो लोग जो रानू मंडल से रिलेटेड टैग्स थे वो अपनी वीडियो में डाल देते थे। मतलब सपोज करो मेरी वीडियो है बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड और टैग्स में मैंने रानू मंडल वगैरह बाकी ये सारी चीजें डाल दी, तो ये सब करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि अगर वैसे किसी ने आपकी वीडियो ढूंढी तो वो आपकी वीडियो देखने वाला नहीं है, क्योंकि उसने सर्च किया है रानू मंडल और आपकी वीडियो है बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड, राइट। तो हमें बिल्कुल रिलेटेड और रेलेवेंट टैग्स ही डालने हैं जो कि यहाँ पे मुझे मिल रहे हैं, राइट। तो मैं आप क्या यूज कर सकते हो, एक ये वाली टैग से आप इंस्पिरेशन लिख सकते हो, देख सकते हो कौन कौन से टैग बंदे ने यूज किए हैं, प्लस जो हमने कीवर्ड रिसर्च की थी, जो हमने कंटेंट रिसर्च की थी, उस समय हमें जो कीवर्ड मिले थे वो वाले कीवर्ड, वो वाले टैग्स, है ना। तो वो टैग और ये टैग दोनों मिला के मैं अपने टैग्स यूज कर सकता हूं। एक चीज आपको ध्यान रखना है कि मेक श्योर कि आप हमेशा अपने ब्रांड का टैग ज़रूर यूज़ करो। जैसे इस बंदे का चैनल ना जस्ट मर्क, और यहाँ पे देखो इसने जस्ट मर्क यूज़ किया हुआ है, मर्कल फिटनेस यूज़ किया हुआ है, है ना। तो जो आपका ब्रांड है उसको आपको ज़रूर टैग में यूज़ करना है। मेक श्योर कि आप हमेशा अपने ब्रांड को ज़रूर यूज़ कर रहे हो, ठीक है जी। तो ऐसे आप टैग्स रिसर्च कर सकते हो। कल के लेसन में हम देखेंगे कि नई वीडियो कैसे अपलोड होती है यूट्यूब में और नई वीडियो अपलोड करते समय किन किन चीजों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.